हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Seema, Seema ki Diary &vlog में आप सबका वेलकम है। फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? फ्रेंड्स, आज की हमारी जो रेसिपी है वह सतपुतिया तरोई की सब्जी है। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही हेल्दी। और देखिए कैसे इतनी अच्छी बनी है हमारी सब्जी, खाने में तो बहुत ही टेस्टी बनी थी। और अब हम इसको बनाने के लिए चल रहे हैं। तो यहाँ पे हमने ले लिया तरोई, आधा किलो तरोई है ये। इसको हम अच्छे से छील लेंगे। देखिए इसके जितने भी रेशे हैं हम अच्छे से इसको छील लेंगे चाकू से। और छीलने के बाद पूरा हम ऐसे छील लेंगे। ये देखिए इसको छीलने से नहीं छीलना है चाकू से, क्योंकि एकदम से मुलायम वाली तरोई है ये। जो हार्ड वाली होती है उसको तो चाकू छीलने से छीलते हैं, लेकिन एकदम मुलायम वाली है तो देखिए ऐसे ही आराम से निकल जा रहे हैं इसके जो रेशे हैं छिलके। और छीलने के बाद फिर हम इसको धुल लेंगे अच्छे से। ये देखिए हम जैसे दिखा रहे हैं ऐसे ही हमको इसको छीलना है। बहुत ही टेस्टी सब्जी ये बनती है, मसालेदार सब्जी है ये। सतपुतिया तरोई की सब्जी मसालेदार है ये, बहुत ही टेस्टी और सबको बहुत पसंद आने वाली है। बच्चे जो सतपुतिया की सब्जी नहीं खाते हैं वो भी खाने लगेंगे। तो एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। और ट्राई करने के बाद और एक बार आप इसको ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही टेस्टी सब्जी बनती है। जिसको नहीं पसंद होगी वो भी खाएगा अगर इस तरह से आपने बनाया। और यहाँ पे जो बचे उसके छिलके हैं उसको हमने ले लिया है। हमारे जो फूलों के क्यारी होती है और गमले होते हैं उसमें हम डाल देंगे, खाद का काम करेगा। फिर यहाँ देखिए यहाँ पर हमने पूरा अपना तरोई अब हम ऐसे ही लंबे लंबे काट लेंगे। जितनी भी तरोई है इसको हमने धुल लिया है छीलने के बाद। छीलने के बाद फिर हम धुलने के बाद इसको काट लेंगे लंबे लंबे टुकड़ों में और पतले पतले टुकड़ों में हमको इसको काटना है। मोटे मोटे टुकड़ों में नहीं काटना है, क्योंकि पतले टुकड़ों में रहती है तो सब्ज़ी बहुत ही अच्छी बनती है। तो इसीलिए हमको इसको पतले पतले टुकड़ों में ही काटना है जितनी भी तरोई है। और देखिए यहाँ पे हमने सारी तरोई को लगभग हमने यहाँ पर काट लिया है। ये देखिए सारी तरोई को हमने यहाँ पर काट लिया है। और अब हम इसके मसाले तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने एक कटोरी ले लिया है, इसमें अब हम डालेंगे मसाला निकालेंगे इसका। तो हमने लिया है यहाँ पर एक चम्मच धनिया पाउडर और एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच लिए हम लाल मिर्ची पाउडर और आधा चम्मच यहाँ पर हम लिए हैं किचन किंग मसाला। आपके पास किचन किंग मसाला हो या छोले मसाले हो भी डाल डाल सकते हैं आप, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। ये सब मसाले अच्छे होते हैं तो आप डाल सकते हैं, जो भी आप डालना चाहें, जिसका भी आपको टेस्ट पसंद हो आप डाल सकते हैं। यहाँ पे फिर हम डालेंगे इसमें थोड़ा सा पानी और मसालों को हम घोल लेंगे। ये देखिए चम्मच की सहायता से हम मसालों को घोल करके तैयार कर लेंगे। मसाला हमारा घुल चुका है। फिर हमने रख दिया कढ़ाई गर्म होने के लिए। अब हम इसमें डालेंगे सरसों का तेल। दो चम्मच सरसों का तेल हमने डाला है। सरसों के तेल में ही हम सब्ज़ी बनाएंगे। सरसों के तेल में सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी लगती है। आप जो भी ऑयल खाते हो आप उसमें बना सकते हैं, हम सरसों का तेल में ही बनाएंगे। और जब तेल हमारा गर्म हो जाएगा ये देखिए तेल लगभग हमारा गर्म हो चुका है और अब हम इसमें डाल दिए हैं जीरा। अब हम इसमें जीरा डाल दिए हैं, पहले मेथी डाले थे, अब हम जीरा डाल दिए हैं। आधा आधा चम्मच हमने दोनों डाला है जीरा और मेथी को। और जब जीरा अच्छे से चटकने लगेगा फिर हम इसमें डालेंगे अपना प्याज, जो हमने एक प्याज काट करके रखा है उसको हम डाल देंगे और प्याज को भी हम फ्राई कर लेंगे। ये देखिए प्याज जो हमने डाला है उसको हमको फ्राई करना है और प्याज हमारा लगभग कुछ फ्राई हो चुका है। फिर हम यहाँ चार से छः लहसुन की कलियाँ लिए थे, उसको हमने फाड़ करके रख लिया था, उसको हम डाल दिए हैं। लहसुन की कलियों को भी हम फ्राई करेंगे। फिर यहाँ पे हम दो से तीन हरी मिर्ची लिए थे, उसको हम काट लिए थे, उसको हम डाल दिए हैं। और प्याज, लहसुन, हरी मिर्ची को हम फ्राई कर लेंगे। ये देखिए हमने फ्राई कर लिया। फिर हम यहाँ पर एक प्याज का हम पेस्ट बना करके रखे थे, उसको हम डाल दिए हैं और इसको हम मसालों के साथ अच्छे से भून लेंगे। फिर जो हम मसाला तैयार करके रखे थे उसको हम डाल देंगे और मसाला, प्याज हम सारा अच्छे से भून लेंगे। देखिए बहुत ही अच्छी सब्जी बनती है। अगर इस तरह से आपने बनाया तो बहुत पसंद आने वाली है सबको। देखिए मसाला हमारा लगभग भून चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे तरोई। जब मसाला हमारा भून करके एकदम रेडी हो गया, अब हम इसमें तरोई डाल देंगे जो हमने काट करके रखी थी और मसालों को हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से। ये देखिए हमने यहाँ पर मसालों को मिक्स कर लिया है लगभग। और मिक्स करने के बाद फिर हम इसको ढक देंगे एक प्लेट से। इसको अच्छे से मिक्स करना है जिससे सारे मसाले सभी सब्जियों में अच्छे से मिक्स हो जाएं। और मिक्स करने के बाद हम इसको ढक देंगे। ये देखिए हमने एक प्लेट लिया है, उसी से हम इसको ढक देंगे। और ढकने के बाद फिर हम जब लगभग पाँच मिनट के बाद जब हम खोलें हैं तो देखिए हमारी तरोई लगभग कुछ पक चुकी है। और अब हम इसमें डाल देंगे नमक। जब थोड़ी तरोई गल जाए, तरोई हो लौकी हो, जब थोड़ा गल जाए तभी नमक डालना चाहिए, क्योंकि बाद में गलने पर यह कम हो जाती है। अब हम इसमें नमक डाल देंगे और नमक डालने के बाद फिर से हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए हमने मिक्स कर लिया है और फिर से हम इसको ढक करके पकाएंगे। तो देखिए सब्जी हमारी लगभग पक चुकी है। ये देखिए सब्जी हमारी पक चुकी है लगभग। बहुत ही टेस्टी सब्जी हमारी बनी थी। अब हम इसमें डाल देंगे गरम मसाला पाउडर।
देखिए हमने यहाँ पे गरम मसाला पाउडर डाल दिया है और फिर इसको हम दो मिनट तक पकाएंगे। देखिए कितनी अच्छी मसालेदार चटपटी हमारी सब्जी बनी है। और फिर हम इसको ढक देंगे दो मिनट तक, ढक करके पकाएंगे। दो मिनट पकाने के बाद अब मैं एक प्लेट में इसको एक प्लेट में हम इसको निकाल लिए हैं। ये देखिए हम सब्जी जो हमारी बन करके रेडी हो गई है उसको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। और देखिए कितनी अच्छी हमारी सब्जी लग रही है, मसालेदार चटपटी बहुत ही टेस्टी हमारी सब्जी बन करके तैयार हुई है। तो आप कमेंट करिएगा कि आपको हमारी सब्जी कैसी लगी। वीडियो अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करिएगा और न्यू होंगे मेरे चैनल के लिए तो सब्सक्राइब करिएगा। बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा जिससे मैं कोई भी वीडियो डालूँ तो नोटिफिकेशन आप तक ज़रूर पहुँच जाए। और मैंने इसको टमाटर से गार्निश किया है। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करें, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.